दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं टाटा नेक्सॉन के बारे में। क्या ये गाड़ी हमें cng में देखने को मिल सकती है? इसके बारे में बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशंस हो रहे हैं, बहुत सारे मीडिया चैनल्स इस बात को बोल रहे हैं कि टाटा नेक्सॉन जो है 2023 में cng में लॉन्च हो सकती है। आज इसकी पॉसिबिलिटीज के बारे में, इसके चैलेंजेस के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि अगर ये लॉन्च हो सकती है तो क्यों हो सकती है और क्यों नहीं हो सकती है, तो उसके पीछे क्या पॉसिबल रीजन हमारे सामने हमें देखने को मिलते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप हैं EM cars every made cars पर, जहां पर कि आपको automotive related all sorts of information provide की जाती है। तो आगे बढ़ने से पहले जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट मिलते रहें। दोस्तों, अब आज की डेट में अगर बात करें तो टाटा ने cng में बहुत जबरदस्त रिवोल्यूशन किया है, क्योंकि इस साल ऑटो एक्सपो में टाटा ने लॉन्च की थी अपनी डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी, जिसके बारे में अभी तक किसी भी कार मैन्युफैक्चरर ने नहीं सोचा था। मारुति सुजुकी जो कि किंग माना जाता है सेगमेंट में cng वाले में, लेकिन वहां पर सबसे बड़ी समस्या जो लोगों को फेस करनी पड़ती थी वो थी बूट स्पेस की, जिसका सोल्यूशन टाटा ने ढूंढ के दिया और अपनी डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी को उन्होंने अपनी बाकी गाड़ियों में जो कि पहले ICNG टेक्नोलॉजी के साथ में लॉन्च हो चुकी थी, यानी कि टाटा टियागो और टिगोर जो कि पहले ही ICNG के साथ में आ चुकी थी, लेकिन वहां पर आपको 60 लीटर्स का बड़ा सिलेंडर देखने को मिलता था। अब वहां पर टाटा ने उसमें जो सिलेंडर लगाए वो दो छोटे छोटे सिलेंडर लगाए और वहां पर उनको फिट किया जहां पर कि आपका स्पेयर टायर फिट होता है, और उसके साथ साथ मिल गई एक अच्छी खासी बूट स्पेस। अब यहाँ पर अगर हम बात करें, अब ऑलरेडी चार गाड़ियां जो आपकी cng में देखने को मिलती है वो आ जाती है आपकी माइक्रो एसयूवी सेगमेंट में पंच, हैचबैक सेगमेंट में आपकी टाटा की ऑल्ट्रोज और आपकी टियागो, और उसके अलावा सिडान सेगमेंट में आपको टिगोर देखने को मिल जाती है। लेकिन अब अगर बात करें टाटा के cng एक्सपेंशन की, तो आज की डेट में टाटा में टाटा नेक्सॉन से अच्छा कोई भी दावेदार नहीं है जो कि cng में लॉन्च होने के लिए रहता हो। अब यहाँ पर ये गाड़ी सबसे ज्यादा मोस्ट बेस्ट फिटेड बन जाती है cng सेगमेंट में लॉन्च होने के लिए, और ये ऑलरेडी प्रेजेंट कार ब्रेजा को बहुत तगड़ी टक्कर भी दे सकती है। अब ये वो वाला टाइम तो रहा नहीं है कि लोगों को बहुत ही बेसिक सी गाड़ी चाहिए cng की, जिसको कि वो बस cng भरवाएं और चलाए। वो अपनी cng गाड़ी को भी प्रीमियमनेस की तरफ देखते हैं, जिस वजह से नेक्सा ने, जो कि एक प्रीमियम CARS का ब्रांड है जो मारुति ने अलग से सिर्फ इस बात के लिए लॉन्च किया था कि वहां पर कोई भी cng गाड़ी सेल नहीं होगी, अब उन्होंने भी ये देखते हुए कि कस्टमर्स को प्रीमियम गाड़ी चाहिए लेकिन अफोर्डेबल गाड़ी भी चाहिए, तो उन्होंने अपनी एक्सएल सिक्स हो, उन्होंने अपनी बेलिनो हो, उसके साथ साथ अब फ्रॉन्क्स में भी आपको cng देखने को मिलती है, और उसके साथ साथ जो सबसे प्रीमियम गाड़ी आज की डेट में देखने को मिलती है ग्रैंड विटारा, वहां पर भी आपको cng देखने को मिलती है। इनफैक्ट हाई राइडर में भी आपको फैक्ट्री फिटेड cng का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको cng के लिए टाटा नेक्सॉन से अच्छी दावेदारी किसी की नहीं मिलेगी। अब ये सारी की सारी बातें उठी कहाँ से, ये सब की सब चीजें उठ के कहाँ से आई, तो मैं आपको ये बताना चाहूंगा। अभी कुछ टाइम पहले एक नेक्सॉन ईवी जो है वो टेस्ट हो रही थी, तो वहां पर नेक्सॉन ईवी में cng का जो बार है वो लिट अप कर गया, और वहां पर जैसे हमें देखने को मिलता है कि भाई cng कितनी है गाड़ी में, तो वहां पर वो बार देखने को मिला और वो थोड़ा सा लिट अप हो गया। अब क्या इससे ये मान लिया जाए कि nexon cng जो है वो अंडर डेवलपमेंट है, अंडर प्रोडक्शन है, क्योंकि वहां पर वो एक बार आपको दिखाई दे गया, तो हो सकता है कॉमन पैनल यूज हुआ हो जिसमें कि Nexon EV, Nexon petrol, diesel और nexon cng का भी डेवलपमेंट चल रहा हो, जिस वजह से वहां पर उस पैनल में वो cng का ऑप्शन दिया हुआ है। देखो दोस्तों, ये इस बेसिस पे नहीं कहा जा सकता क्योंकि वहां पर वो ऑप्शन है कि nexon cng भी आने वाली है। लेकिन हाँ, अगर इस तरीके का कोई इंडिकेशन आया भी है तो भी 70-80% तक ये माना जा सकता है कि इंस्ट्रूमेंट पैनल अगर नेक्सॉन का इस तरीके से डिजाइन किया गया है जिसमें कि आपका cng का भी एक बार है, तो डेफिनेटली कंपनी कहीं ना कहीं nexon cng को भी बनाने का अंडर द प्रोसेस चल रही है बातें। अब मैं अगर इसके बारे में बात करूं कि इसके लेके आपको सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो क्या देखने को मिलता है, तो जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो ये है कि अभी तक इंडिया में कोई भी ऐसी गाड़ी नहीं आती है जिसमें कि आपको एक टर्बो पेट्रोल इंजन देखने को मिलता हो जो कि cng के साथ में आता हो। टर्बो पेट्रोल इंजन या फिर ऑटोमेटिक गियरबॉक्स cng के साथ में दिक्कत पैदा करते हैं क्योंकि वहां पर ट्यूनिंग वगैरह के इश्यूज आते हैं, क्योंकि cng से जब पावर आउटपुट आपका आता है तो वहां पर वो थोड़ा सा मिसमैच हो जाता है, इसलिए एएमटी की ट्यूनिंग भी कभी cng के साथ में नहीं हो पाती है। और यहाँ पर यह भी देखना होगा कि क्या टाटा एक टर्बो पेट्रोल इंजन को cng के साथ में फिट कर पाता है और पावर आउटपुट को मैनेज कर पाता है। तो यहाँ पर ये एक चैलेंज रहेगा, लेकिन टाटा ने ऑलरेडी बहुत सारे चैलेंजेस को अचीव किया है और उन्होंने सेफ्टी के साथ साथ बिल्ड क्वालिटी के साथ साथ हर चीज को यहाँ पर अडेप्ट किया है। तो आने वाले टाइम में देखना ही होगा कि क्या टाटा ये भी चैलेंज एक्सेप्ट करके इसको भी परफॉर्म कर पाता है कि नहीं। आई होप आपको वीडियो देखकर कहीं ना कहीं जानकारी मिली होगी और इसी तरीके की जानकारी के लिए हमारे चैनल पर जरूर जुड़े रहिए और बने रहिए EM फैमिली के साथ में। Thank you so much for watching this video. Bye bye, take care of yourself and remember दोस्तों, ऑलवेज ड्राइव सेफ। Bye bye दोस्तों।